नमस्कार। किसी भी लोकतंत्र में सरकार का कर्तव्य होता है कि संकट के समय जनता की मदद करे, पर कोरोना की महामारी ने, दूसरी सुनामी ने ये साबित कर दिया कि भाजपा सरकार मदद करने में नहीं बल्कि जनता का संकट बढ़ाने में और संकट में जनता को छोड़ जाने में विश्वास रखती है। ऑक्सीजन की किल्लत, दवाइयों की किल्लत, अस्पतालों में बेड की शॉर्टेज, जनता ने मदद की गुहार लगाई, भाजपा को नहीं सुनाई दी। जनता की बेबसी की जो चीखें थी वो भाजपा को नहीं सुनाई दी। जनता का हाथ थामने की बजाय भाजपा सरकार ने हाथ खड़े कर दिए, जो दिखाता है कि भाजपा सरकार जनसेवा सरकार नहीं बल्कि जानलेवा सरकार है। देश की जनता को उम्मीद थी कि अब भाजपा को पश्चाताप होगा। भाजपा जितने कोरोना महामारी में जिन लोगों ने जानें गंवाई है उनका आंकड़ा बताएंगे, उनके परिवारों को मुआवजा देंगे, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। भाजपा ने सत्य छुपाना, आंकड़े छुपाना और दुष्प्रचार फैलाने का काम किया, क्योंकि भाजपा का दूसरा नाम है बेशरम झूठी पार्टी, जो सिर्फ वाह वाह में ही विश्वास रखती है पर जिम्मेदारी और जवाबदेही में विश्वास नहीं रखती। 25 लाख करोड़ से अधिक तेल के टैक्सों में जनता की जेबों से निकाल के लूट लिया। हजारों करोड़ रुपया प्रतिवर्ष इश्तेहारबाजी में भाजपा सरकार लगाती है, पर जब जो कोरोना से जो पीड़ित परिवार है, जिनके सदस्य कोरोना महामारी में अपनी जान गंवा बैठे, उनको मुआवजा देने के बजाय ये सरकार गूंगी और बहरी सरकार हो गई है। तो आज देश की ओर से, भारतीय राष्ट्रीय Congress की ओर से दो स्पष्ट मांगे हैं। सबसे पहले भाजपा जो कोरोना मृतक हैं उनकी आंकड़ा बताएं, कोरोना से कितनी जानें गई हैं उनका सही आंकड़ा बताएं, क्योंकि आज तक सदन के संसद में कोई आंकड़ा नहीं बताया गया। दूसरा, जो परिवार हैं उनको 4 लाख रुपए हर परिवार को मुआवजा दिया जाए। सत्य तो ये है कि भाजपा का केवल एक ही काम है, आंकड़े छुपाना, सत्य दबाना और दुष्प्रचार फैलाना। आज वक्त आ गया है कि भाजपा सरकार को जनता से हाथ जोड़ के माफी मांगनी चाहिए, आंकड़े बताने चाहिए और मुआवजा देना चाहिए, क्योंकि भाजपा ये मत भूले कि चांद, सूरज और सत्य छुपाए नहीं छुपता। जय हिंद।